तो welcome back again guys to lecture number seven. So इसमें हम देखेंगे फ्रंट, और इससे पहले के जो लेक्चर हैं उस उसमें जो है प्रीवियस क्या है कि जो कंपोनेंट है, लेयर है एटमॉस्फेयर के, इंसोलेशन, जो elements of weather and climate है, insolation, temperature, pressure and winds, type of wind and the precipitation, वो सब कवर हो चुका है। तो टाइप ऑफ प्रेसिपिटेशन कर रहे थे, उसमें जो है convective rainfall, orographic rainfall, frontal rainfall देखना था हमको। तो ओरोग्राफिक और कन्वेक्टिव रेनफॉल जो है वो प्रीवियस लेक्चर्स में देख लिया हमने। अभी जो है Frontal रेनफॉल देखेंगे, उसका मैकेनिज्म देखेंगे, और यही मैकेनिज्म जो है सेम जो है एक्स्ट्रा Tropical साइक्लोन का भी है। तो इसमें जो अगर फ्रंट की हम बात करें तो फ्रंट क्या होता है, अगर हम बोलें एक
फ्रंट बेसिकली हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि कोई भी दो आ, चीजें जो आमने सामने हो एक दूसरे के।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। तो जैसे हमने एक चीज ये देखी थी जब हम वो कर रहे थे pressure belt, atmospheric pressure belt देख रहे थे, तो यहाँ पे जो इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट था, यहाँ सब Tropical हाई प्रेशर बेल्ट था, और यहाँ पे क्या था, सब पोलर लो बेल्ट था। ठीक है, ठीक है।
हम्म।
अब जहाँ सब Tropical हाई प्रेशर बेल्ट से जो है हवाएं किस तरफ जाती हैं, इस तरफ जाती हैं ना हवाएं,
बिल्कुल।
और पोल से हवाएं किस तरफ आती हैं, इधर आती हैं। ठीक है, तो बेसिकली हमें इसी रीजन की बात करनी है, जो ये रीजन बन रहा है ना यहाँ पे, ये रीजन, ठीक है, इसी रीजन की बात करनी है।
बिल्कुल। हम्म।
तो इसको जो है अगर हम थोड़ा बड़ा स्तर पे देखें तो ये जो हवाएं हैं ये आ रही हैं पोल से आ रही हैं, ठीक है, पोलर ईस्टर्लीज, और बीच में जो है अभी फ्रंट बना हुआ है। फ्रंट का मतलब होता है जब दो सेनाएं आपस में खड़ी होती हैं, अभी युद्ध स्टार्ट नहीं हुआ है।
The space between them.
हाँ, इस युद्ध स्टार्ट नहीं हुआ, ठीक है। अब जो ये रीजन बनेगा ना, इस, ये ये कहलाएगा स्टेशनरी फ्रंट। ठीक है, अब जो है स्टेशनरी फ्रंट क्या है कि अब फ्रंट बनने का जो प्रोसेस है ना वो स्टार्ट हो रहा है, तो इसको बोलेंगे फ्रंटोजेनेसिस। जैसे यहाँ पे दिया ना इस, इसमें फ्रंटोजेनेसिस।
बिल्कुल।
अच्छा, इनकी खासियत क्या होती है कि इसमें जो है टेम्परेचर, एयर की डायरेक्शन देखो किस तरफ है, और जस्ट ये फ्रंट को पार करके जाओगे तो एयर की डायरेक्शन देखो कितनी है, मतलब थोड़े से डिस्टेंस में ही बहुत तेजी से टेम्परेचर में चेंज आएगा, बहुत तेजी से डायरेक्शन में चेंज आएगा। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि हाई विंड शियर, हाई जो है स्टेशनरी फ्रंट को क्रॉस करके बहुत तेजी से विंड के डायरेक्शन में चेंज होना और विंड के जो है टेम्परेचर में चेंज होना, ये बहुत तेजी से होगा। तो अब क्या होगा, ये three D wall like separation zone बन चुका है इसको, जिसको फ्रंट बोला गया है, दो एयर मासेस में। एक का है, एक पोलर एयर मास, पोलर से आती हुई एयर मास है जो कि कोल्ड एयर मास है, एक सब Tropical हाई से आती हुई एयर मास है जो कि
वो मेरा मसला।
वार्म एयर मास है। ठीक है, तो मतलब नीचे वाला जो है वार्म है। तो अब स्टेशनरी फ्रंट बन चुका है ये, ठीक है।
हम्म।
तो अब तीन फ्रंट, तीन स्टेजेस होंगे इसके फ्रंट, फ्रंटोजेनेसिस के, ठीक है। इसको पूरा जो प्रोसेस है फ्रंट बनना, फ्रंट को बिगड़ना, वो पूरा प्रोसेस कहलाता है फ्रंटोजेनेसिस।
हम्म।
तो फ्रंट बनने के तीन तीन स्टेज है। पहला स्टेज क्या है कि जब एयर मास ने एक दूसरे को ऊपर ऊपर अटैक नहीं किया है, स्टेशनरी फ्रंट है, तो यहाँ पे स्टेशनरी फ्रंट है, एक ट्रांजिशनल जोन बना हुआ है, ठीक है। फिर एक मौका आएगा कि यहाँ से एयर मास जो है आ, इस फ्रंट को क्रॉस करते हुए इधर से इस पर अटैक करेगी, ठीक है।
हम्म।
और इधर वाली एयर मास जो है ये फ्रंट क्रॉस करते हुए इधर से अटैक करेगी, ठीक है।
बिल्कुल।
तो अब जब ये अटैक होगा ना तो कुछ इस तरह का शेप बनेगा। एक मिनट, जो ये शेप यहाँ पे दिख रहा है हमको, अ, नहीं एक मिनट गलत बन गया थोड़ा सा,
एक किक किंक इसको बोलते हैं हम, किंक टाइप का एक स्ट्रक्चर बनता है, किंक।
हाँ ठीक है। अब डायग्राम के लिए माफी चाहूँगा मैं, डायग्राम के लिए माफी चाहूँगा, डायग्राम मेरा इतना अच्छा नहीं है, बट uh, कुछ इस तरह का फ्रंट बनेगा जिसमें क्या है कि इधर जो होगा ना, इधर जो होगा वो कोल्ड सेक्टर बनेगा हमारा, ठीक है।
एक तरफ हमारा कोल्ड कोल्ड एयर मास होगा, उस तरफ हमारा।
और ये जो है ये ये सेक्टर ये कहलाता है warm front.
हम्म। Warm front.
Warm front क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है आ, हमने देखा था ना कि वार्म एयर मास ने कोल्ड एयर मास को अटैक किया था, ठीक है। तो अब इसके पीछे इसके पीछे फिर जो ये सेक्टर खाली बचा ना, ये कहलाएगा वार्म सेक्टर, ठीक है।
एग्जैक्टली। हम्म।
और ये वाला जो है, ये वाला जो सेक्टर है, ये वाला जोन, ठीक है, ये जो पूरा जोन है, इसमें क्या कोल्ड एयर मास ने हॉट एयर मास को अटैक किया था, तो ये जो कह, ये कहलाएगा कोल्ड फ्रंट, ठीक है।
फ्रंट है कोल्ड फ्रंट। हम्म।
तो अब यही सारा खेल है, इसी को इसी को देखना है हमको, कोल्ड एयर फ्रंट। अच्छा, और जो ये एपेक्स वाला पार्ट है ये, ठीक है, ये ये कहलाएगा किंक, इसको बोलेंगे किंक। तो ये सेम डायग्राम ही एग्जाम में बना के आना है, इसी से नंबर मिलेंगे, ठीक है। और ये जो है यही टेम्परेट साइक्लोन का वो वो भी है, क्या कहते हैं, मैकेनिज्म। तो सेकंड स्टेज है ये। सेकंड स्टेज में क्या है कि दोनों ने एक दूसरे का अटैक किया, तो ये एक wavy front, wavy front type का चीज बन गई। तो इसमें जो है चार सेक्टर बने हमारा। एक तो जो है पहला सेक्टर है ये, ये कोल्ड सेक्टर है, ठीक है। दूसरा सेक्टर है ये दिस वन, जिसे वार्म फ्रंट बोला गया। तीसरा सेक्टर है दिस वार्म सेक्टर, ठीक है। और चौथा है ये वाला जिसे कोल्ड फ्रंट बोला गया। तो इन सबकी एक एक खासियत होगी, वो देखते हैं जरा। वार्म फ्रंट में जैसे हमने देखा कि वार्म एयर मास ने इन्वेड किया कोल्ड एयर मास को, ठीक है।
कोल्ड एयर मास को।
तो इसमें क्या होगा कि कोल्ड एयर मास जो है दब दब गई, ठीक है।
हम्म।
और वार्म एयर मास जो है अपनी उसकी एक स्पेसिफिक क्वालिटी होती है कि वो धीरे धीरे हाइट धीरे धीरे जो है ग्रेजुअली राइज करना शुरू करती है।
लाइट एयर की वजह से। हम्म, क्योंकि वो लाइट है।
अब क्योंकि धीरे धीरे राइज कर रही है, धीरे धीरे राइज कर रही है, तो जो है वो खतरनाक वाली चीजें जो हमने देखी थी ना, वो थंडर स्टॉर्म, ये सब चीजें नहीं टेक प्लेस करेंगी, धीरे धीरे ऊपर चढ़ेगी, ठीक है। और लो इंटेंसिटी रेनफॉल होगी। तो जैसे हमने देखा ना सर्दियों के मौसम में क्या होता है, कैसे बारिश होती है, पहले हल्की हल्की लो इंटेंसिटी रेनफॉल होती है, फिर कुछ दिन के बाद क्या है कि रात का टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज होना शुरू होता है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि हल्की हल्की बारिश कब होती है? जब वार्म फ्रंट ऊपर से गुजरता है। अब वार्म फ्रंट जब गुजर गया हल्की बारिश का, तो फिर जो है वार्म सेक्टर आएगा।
बिल्कुल।
वार्म सेक्टर में की खासियत ये होती है कि वो नाइट के टेम्परेचर को इंक्रीज कर देता है, ठीक है। अब नाइट का टेम्परेचर इंक्रीज हो गया, उसके बाद जो है बढ़ते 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 फिर आएगा कोल्ड फ्रंट।
हम्म।
अब कोल्ड फ्रंट जब आता है तो इसमें एक खासियत यह है कि कोल्ड एयर जो है वो वार्म एयर को अटैक कर देती है। तो वार्म एयर की खासियत तो होती ही है कि वो तो धीरे धीरे राइज करती है, लेकिन कोल्ड एयर जो है इसमें अटैक और कर देती है वार्म को, तो वो वार्म जो है वो बहुत तेजी से राइज करना शुरू कर देती है, रैपिडली मूव करना शुरू कर देती है।
और उसको रैपिडली मूव आती है। हम्म।
अब जब तेजी से राइज करेगी तो क्या होगा कि जो क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड ना, वो वाले जो इसमें थंडर थंडर स्टॉर्म भी होगा, लाइटनिंग भी होगी, ये सब, हाँ ये सब high intensity rainfall, squall, hail storm, bad weather.
हम्म। क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बनेगा। हम्म। हाई इंटेंसिटी रेनफॉल, हेल tornado, thundering. हाँ, weather जो है बहुत बेकार हो जाएगा।
हम्म बिल्कुल। तो इसके अंदर जो है जैसे अभी चल रहा है तो ये बहुत तेजी से बारिश देखने को मिलेगी कोल्ड फ्रंट के अंदर। अब जब कोल्ड फ्रंट भी गुजर जाएगा तो आएगा कोल्ड सेक्टर, ये जो पूरा रीजन है ना ये कोल्ड सेक्टर, तब जो जाके शीतलहर आती है, शीतलहर का मौसम आता है जो जैसे नॉर्थ इंडिया में फिलहाल अभी करंट में जो आज जो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तो क्या डेट है आज, और आठ जनवरी, नौ जनवरी, ठीक है। तो इसके आसपास जो है अभी जो है करंटली वार्म फ्रंट गुजर रहा है हमारे ऊपर से, ठीक है, हल्की हल्की बारिश होती है यहाँ पे।
आठ जनवरी। बिल्कुल।
तो ये पूरा मैकेनिज्म है, ठीक है।
हम्म।
अब आ, इसकी खासियत क्या होती है कि जो कोल्ड फ्रंट होता है ना उसकी स्पीड तेज होती है वार्म फ्रंट के मुकाबले, ठीक है। तो इसी से हमारा थर्ड स्टेज डिराइव होता है। थर्ड स्टेज कैसे डिराइव होगा कि जब वार्म, एक समय ऐसा आएगा कि ये जो है मान लीजिए वार्म है, वार्म वाला फ्रंट है और कोल्ड वाला फ्रंट जो है वो तेज तेज से बढ़ रहा है, तो इसके आसपास ही इसी पे चढ़ जाएगा वो धीरे धीरे करते करते और मिक्स हो जाएंगे ये। और जब दोनों फ्रंट मिक्स हो जाएंगे तो उसको बोला जाता है ऑक्लूडेड फ्रंट, ठीक है।
हम्म। ऑक्लूडेड फ्रंट।
अब जो तीनों मिक्स, दोनों मिक्स हो गए तो उसके बाद क्या होगा, वो धीरे धीरे साइक्लोन डेथ की डेथ हो जाती है, साइक्लोन मर जाता है धीरे धीरे।
हम्म।
तो कोल्ड फ्रंट जो है वो हो गया, अब डाइंग फ्रंट, इसी को बोल देते हैं ऑक्लूडेड फ्रंट। तो the front, cold front takes overtakes the warm front leading to upliftment of warm air mass and heavy rainfall. अच्छा हाँ, जब ये दोनों मिलते हैं फिर हैवी रेनफॉल होती है जहां भी मिलेंगे जाके, ठीक है। अब हैवी रेनफॉल में सारा, हाँ
क्योंकि अब दोनों जो दोनों के बीच में जो बाउंड्री थी जिसको हम फ्रंट फ्रंट बोल रहे थे, अब पूरा प्रोसेस तो फ्रंटोजेनेसिस हो गया, अब मिलने के बाद वहां पे क्या होना है, अब वहां पे बारिश होनी है, प्रेसिपिटेशन होना है।
हाँ वो सब खत्म हो गया, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अब ये यहाँ पे एक बार फिर हैवी रेनफॉल होगी और ओवरटेकन फ्रंट को बोला जाएगा ऑक्लूडेड फ्रंट, और इसी के साथ जो है mark the depiction dissipation of wave like front और temperate cyclone known as frontolysis. पूरा प्रोसेस जो हमने देखा तीन स्टेज में उसको फ्रंटोलिसिस बोला गया, और ये ऑक्लूडेड फ्रंट जब फ्रंट की डेथ हो गई, तो ये मैकेनिज्म है टेम्परेट साइक्लोन का बेसिकली। तो अब साइक्लोन भी देख लेते हैं इसके साथ क्या होता है।
बिल्कुल।
जैसे साइक्लोन हमने देखा ना कि रीजनल एटमॉस्फेरिक स्टॉर्म है, जैसे हम टाइप्स ऑफ विंड जब देख रहे थे तो उसमें तीन तरह के विंड देखे थे, प्लेनेटरी विंड या ग्लोबल विंड, एक फिर दूसरा वो देखा था रीजनल विंड।
Local wind, local winds,
रीजनल विंड का एग्जाम्पल क्या है, साइक्लोन और, और मानसून, और फिर लोकल विंड था तीसरा।
monsoons.
तो उसी में जो है रीजनल विंड है, और रीजनल विंड इसमें क्या होता है कि एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर बनता है, लो प्रेशर बनता है सेंटर में, और उसके इर्द गिर्द एयर सर्कुलेट होती है, स्पाइरल बनती है, और एंटी क्लॉकवाइज मैनर में। देखो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज और सदर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज मूव करेगी, ठीक है।
क्लॉकवाइज.
ये एक खासियत होती है साइक्लोन की, और एंटी साइक्लोन उसका उल्टा होगा, ठीक है।
बिल्कुल।
एंटी साइक्लोन क्या होगा, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में तो जो है वो क्लॉकवाइज और सदर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज, बिल्कुल।
हम्म। क्लॉकवाइज हो जाएगा वो। साउथ में एंटी क्लॉकवाइज होगा।
तो आ, इसी में देखा जाए कि दो कैटेगरी होती है साइक्लोन की, एक तो टेम्परेट जिसे एक्स्ट्रा Tropical साइक्लोन बोलते हैं, या फ्रंटल साइक्लोन जो, हाँ बिल्कुल, जिसका हमने आ, वो देखा, this cyclone develops in middle latitude, middle लैटिट्यूड।
Frontal cyclone. हाँ, ये जो फ्रंटोजेनेसिस था जो हमें खासकर मिडल लैटिट्यूड पे देखने के लिए मिलता है।
हम्म। हम्म। और मिडल लैटिट्यूड जब हम बोलते हैं तो हम बोलते हैं ट्रॉपिक्स के बियॉन्ड, ठीक है।
बिल्कुल।
ट्रॉपिक वाला जो होता है वो लोअर लैटिट्यूड होता है, ट्रॉपिक्स के बियॉन्ड जो होता है उसको होता है मिडल लैटिट्यूड, ठीक है। तो ये जो स्ट्रक्चर और ये पूरा फ्रंटोलिसिस से जन, ज, उसका जनरेशन होता है, जिसको तीन स्टेज जो हमने वो देख लिए ऊपर, ठीक है।
हम्म। इसमें हम्म।
और इसमें जो है जैसे हम देखा चार पार्ट होते हैं, warm front, warm sector, cold front, cold sector, वो भी देख लिया हमने क्या होता है।
बिल्कुल।
वार्म फ्रंट में राइज इन, उसका मूवमेंट जो है वो, हाँ ये मूवमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमेशा जो है वेस्ट से ईस्ट में मूव करेगा ऑलवेज।
इसका मूवमेंट कैसा होता है पवन? हम्म।
जो Tropical साइक्लोन होगा हमेशा इट विल ऑलवेज वेस्ट से ईस्ट मूव करेगा।
ओके। तो यानी कि इसमें वेस्टर्ली जो विंड्स हैं वो हेल्प आउट करती होंगी, राइट?
हाँ वो हेल्प आउट करेंगे बिल्कुल बिल्कुल। जैसे Tropical साइक्लोन हम देखते हैं ना तो वो उसका मैकेनिज्म फिक्स नहीं है, ऑल्दो पहले फिक्स हुआ करता था कि बे ऑफ बंगाल में ज्यादा बनेगी, इधर कम बनेगी अरेबियन सी में, बट क्लाइमेट चेंज से अब फिक्स नहीं है, वो किधर भी ईस्ट में मूव कर जाता है, वेस्ट में मूव कर जाता है, ठीक है।
हम्म। हम्म। ओके।
लेकिन इसकी खासियत ये होती है हमेशा वेस्ट से ईस्ट में मूव करेगा, ठीक है, ये खासियत इंपॉर्टेंस है।
वेस्ट से मूव करेगा। वेस्ट टू ईस्ट। ओके।
तो वार्म फ्रंट में क्या टेम्परेचर बढ़ेगा, स्टेटस क्लाउड बनेगी, हल्की फुल्की बारिश हो जाएगी, ठीक है। और उसके बाद जो है वार्म सेक्टर आएगा, उसमें क्या है वार्म कंडीशन बनेगी, उसमें जो है south west to north east wind चलती है।
हम्म।
मतलब बेसिकली ये है कि वार्म कंडीशन बनेगी, फिर कोल्ड फ्रंट जाएगा जहाँ पे भयंकर बारिश होगी, हैवी रेनफॉल। फिर एक कोल्ड सेक्टर आएगा जिसमें हम्म, हम्म,
अच्छा, ये पवन एक क्वेश्चन है। ये जो हम बात कर रहे हैं साइक्लोन की, ये ओशन पे भी डेवलप होता है क्या?
हम्म। ये साइक्लोन जो है, जो Tropical वाला साइक्लोन है जिसकी हम बात अभी करेंगे, सेकंड वाला, वो हमेशा उसको वाटर की प्रेजेंस चाहिए, वाटर पे ही वो, अदरवाइज जैसे लैंड पे जाएगा वो डेथ डेथ हो जाएगी।
हम्म।
बट ये जो साइक्लोन है टेम्परेट या एक्स्ट्रा Tropical या फ्रंटल वाला, ये जनरेट हो जाता है एक बार, जनरेट होने के बाद जो है इसको फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये बहुत थाउजेंड ऑफ स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में बनता है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
तो ऑलरेडी इसके बाद बहुत सारा वाटर वेपर होता है जो अपना काम करता रहता है, वो उसको जरूरत नहीं पड़ती है, वो आ, इस पे भी हाँ कॉन्टिनेंट पे नहीं डेथ होती, बिल्कुल।
ठीक है, इरिस्पेक्टिव ऑफ कि आप चाहे कॉन्टिनेंट पे हैं चाहे ओशन पे हैं, ये आप घूम- मिलेगा मैं।
हाँ कॉन्टिनेंट पे इसकी डेथ नहीं होती है, इसकी डेथ तभी होती है जब दोनों फ्रंट आपस में टकरा जाते हैं, वो डेथ होती है, ठीक है।
बिल्कुल।
बट जो Tropical साइक्लोन होगा जो अभी हम देखेंगे, वो जो है जैसे ही टकराती है कॉन्टिनेंट से, तो उसकी उसका जो है वाटर वेपर जो है वो कैपेसिटी खत्म होने लगती है, एनर्जी खत्म होने लगती है, तो वो उसके साथ उसका डेथ शुरू हो जाती है, ठीक है।
हम्म, उसकी डेथ हो जाता है। हम्म। बिल्कुल।
तो ये देख लिया हमें, कोल्ड सेक्टर में बहुत लो टेम्परेचर होगा, कोल्ड वेव चलेंगी, ये सब चीजें होंगी जो कि अभी फेस करने वाले हैं हम नॉर्थ वेस्ट इंडिया में। और उसका मूवमेंट जो है हमेशा जो है वेस्ट से ईस्ट चलेंगी under the influence of westerlies, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है इसका।
बिल्कुल।
और साइज जो है इसका एवरेज एवरेज डायमीटर ही थाउजेंड से टू थाउजेंड किलोमीटर होता है, ठीक है।
ओहो।
It can it can develop.
डायमीटर है थाउजेंड।
अच्छा वहीं जो हम उसका देखें तो Tropical साइक्लोन होता है वो कुछ हंड्रेड किलोमीटर में होता है, ज्यादा नहीं, लेकिन इसका जो है थाउजेंड से टू थाउजेंड किलोमीटर तो मिनिमम ये एवरेज डायमीटर है, ठीक है।
बिल्कुल।
और टेम्परेट साइक्लोन ये ओशन कॉन्टिनेंट दोनों के ऊपर डेवलप कर सकते हैं, ठीक है।
एवरेज डायमीटर है।
अब आते हैं इंपॉर्टेंट जो हमारे जो इंडियन ओशन रीजन में जो साइक्लोन आते हैं, ठीक है, मतलब बेसिकली Tropical रीजन में जो साइक्लोन आते हैं उसके अलग अलग नाम है अलग अलग एरिया में, उसको भी देखेंगे।
ओके। हम्म।
तो Tropical साइक्लोन जो है उसका पहले खासियत देखते हैं क्या होता है कि दे डेवलप ऊपर in tropical area between around five degree to twenty five degree. अच्छा फाइव डिग्री क्यों, जीरो से फाइव डिग्री के बीच में क्यों नहीं होता है, क्यों? क्योंकि हमने वो देखा था कोरियोलिस फोर्स, कोरियोलिस फोर्स जो है वो इक्वेटर पे जीरो होता है
बिल्कुल।
और इसको जो है कोरियोलिस फोर्स की जरूरत पड़ती है बनने के लिए, इसलिए इक्वेटर पे कभी कभी नहीं बनेगा, it will never form on equator.
तो यानी कि हमें यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि अगर कोरियोलिस फोर्स जीरो है इक्वेटर पे तो कभी हम वहाँ पे देखेंगे ही नहीं कि ये साइक्लोन बन रहा है।
हाँ, साइक्लोन बनेगा ही नहीं इक्वेटर पे, हमेशा जो है फाइव डिग्री से ट्वेंटी फाइव डिग्री लेटीट्यूड में ही बनेगा, नॉर्थ में भी साउथ में भी, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है।
हम्म। बिल्कुल। ओके।
और ये बहुत डिस्ट्रक्टिव होती हैं रीजनल। अच्छा डिस्ट्रक्टिव का इन द सेंस कि टेम्परेट साइक्लोन जो है इतना डिस्ट्रक्शन नहीं लेके आता है, ठीक है, बारिश होता है ठीक है, आ, लेकिन इतना नहीं है कि हवा चल रही है तो पेड़ उखड़ रहे हैं, बिल्डिंग उखड़ रही है, ये सब काम नहीं होता है।
हम्म।
बट Tropical साइक्लोन में बहुत जबरदस्त होता है, वो बहुत जो है डिस्ट्रक्टिव रीजनल विंड बोल सकते हैं इसको, ठीक है, जो कि लेटेंट हीट जो होती है एटमॉस्फेरिक वाटर वेपर में, उससे जो है एनर्जी मिलती है इसको। तो इसका ओरिजिन जो है वो देखते हैं पहले। पहले जो फर्स्ट एंड फोरमोस्ट इसका जो रिक्वायरमेंट है बनने का वो है वार्म ओशन सरफेस।
वार्म ओशनिक सर।
मतलब वार्म बेसिकली हम बोलें तो ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सेवन डिग्री के आसपास वाले रीजन को वार्म बोल सकते हैं, ठीक है।
हम्म बिल्कुल।
तो रेट ऑफ इवेपोरेशन चाहिए होगा, जाहिर सी बात है, क्योंकि साइक्लोन है तो, तो only warm ocean surface can supply इतना कर सकते हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है।
हम्म। लेटेंट हीट इसको लेना होगा वहाँ से आई थिंक।
हम्म, इसका लेटेंट हीट चाहिए, ठीक है। फिर दूसरा जो है वो है प्रेजेंस ऑफ कोरियोलिस फोर्स, जैसे हमने देखा ना, इसलिए इक्वेटर पे नहीं बनेगा, इक्वेटर पे कोरियोलिस फोर्स जीरो होता है, इसलिए हमेशा zero to five degree latitude वाले में ही एरिया में बनेगा, ठीक है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
जैसे ये है, इसको अगर इक्वेटर मान लें तो ये और ये पाँच डिग्री मान लें, ठीक है, फाइव डिग्री और ये ट्वेंटी फाइव डिग्री, ठीक है, तो ये हमेशा इसी रीजन में बनेगा, दिस इस रीजन में फाइव डिग्री से ट्वेंटी फाइव डिग्री वाले रीजन में ही बनेगा, यहाँ नहीं बनेगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
फिर जो इंटर Tropical कन्वर्जेंस जोन, इसका प्रेजेंस होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जैसे हमने देखा ना कि इंटर Tropical कन्वर्जेंस जोन जो है वो गर्मियों के मौसम में थोड़ा सा नॉर्दर्न शिफ्ट हो जाता है, इक्वेटर से उठ के ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के आसपास वाले एरिया में शिफ्ट हो जाता है, ठीक है।
थोड़ा ऊपर चला जाएगा।
तो आईटीसी जेड जो है वो कन्वर्जेंस ऑफ ट्रेड विंड होता है वहां पे, जिसकी वजह से क्या है विंड और एयर वर्टिसेस फॉर्म होते हैं, जो Tropical वेव्स होते हैं ना, एयर वर्टिसेस, ठीक है, वो फॉर्म होते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
साथ में जो tropical waves are characterized by upward spiraling motion of war. अच्छा, जब दोनों वो मिलते हैं ना, ट्रेड विंड्स आपस में मिलते हैं, ठीक है, जैसे हमने देखा ट्रेड विंड्स आपस में मिलते हैं तो वो उठ जाते हैं ऊपर, ठीक है, ऐसे करके, ये रीजन होता है इसका कि Tropical वो चाहिए होता है।
हम्म। बिल्कुल।
और जब उठता है तो कौन सा, जब हवाएं तेजी से उठना शुरू होती हैं तो कौन सा क्लाउड बनेगा?
क्यूमुलोनिम्बस।
बिल्कुल क्यूमुलोनिम्बस बनेगा और खतरनाक वाला क्यूमुलोनिम्बस बनेगा। दस, ठीक है, दस, हाँ बिल्कुल, they supply the latent heat to the middle troposphere, three to seven kilometre तक पहुंच जाते हैं, which cause thermal expansion of air.
बिल्कुल। थंडरिंग और सब लेके आएगा।
Thermal expansion होगा ऊपर जाके, लेटेंट हीट नीचे से ऊपर ले गए, ठीक है।
हम्म।
और उसकी वजह से क्या होता है, जो लो प्रेशर होता है ना ग्राउंड के पास, ठीक है, अ, उसका इंटेंसिफिकेशन होने लगता है।
बिल्कुल। हम्म।
क्यों? क्योंकि नीचे से बहुत तेजी से हवाएं उठ उठ के ऊपर जा रही होती हैं, तो नीचे का जो प्रेशर है वो एकदम खाली होता है, वैक्यूम टाइप क्रिएट होने लगता है, ठीक है। अब जैसे नीचे से अ, हवा जो है बहुत तेजी से उठ के ऊपर जा रही है, ठीक है, तो नीचे वाला जो पार्ट है वहाँ वैक्यूम टाइप क्रिएट होगा।
हम्म। बिल्कुल।
वैक्यूम टाइप क्रिएट होगा तो उसके उससे क्या होगा कि उस वैक्यूम को फिल करने के लिए जो आसपास की जो हवाएं होंगी वो बहुत तेजी से जो है उधर बढ़ेंगी, बिल्कुल बहुत तेजी से बढ़ेंगी, और कोरियोलिस फोर्स की प्रेजेंस में वो हवाएं तेजी से बढ़ने की वजह से जो है वो गोल गोल घूमना शुरू कर देंगी, बिल्कुल रोटेशन शुरू हो जाएगा, ठीक है, वही होगा, ठीक है।
ऊपर बहुत तेजी रश करेंगे। रोटेशन। हम्म, रोटेशन आ जाएगा। हम्म।
तो फोर्टी टू फोर्टी आवर्स के बाद जो है ये बनना शुरू होता है। तो पहले धीरे धीरे क्या बनता है ये, पहले तो बनेगा कि Tropical वेव बनेगा, फिर जो है वो Tropical डिप्रेशन बनेगा। मतलब अ, ये जो डेफिनेशन है ना, ये कुछ पर्टिकुलर ये है कि इस स्पीड पर आकर, अब मुझे एग्जैक्ट इसका आइडिया नहीं है कि कितना स्पीड होता है, लेकिन कुछ स्पीड है कि अ, जैसे हमारे फॉर एग्जांपल ले लें कि अगर हंड्रेड किलोमीटर तक चल रही है तो उसको वेव बोल दिया, वन हंड्रेड ट्वेंटी चल रही है, मैं एग्जैक्ट डेटा नहीं है, एग्जैक्ट डेटा कुछ और है, एग्जांपल दे रहा हूँ मैं।
हम्म, आप अप्रोक्सीमेट वैल्यू बता रहे हैं, ठीक है, कोई इशू नहीं।
हाँ अप्रोक्सीमेट तो हाँ, तो एक पर्टिकुलर स्पीड के बाद जो है उसको स्टॉर्म, फिर एक पर्टिकुलर स्पीड क्रॉस कर ली तो साइक्लोन, फिर एक और पर्टिकुलर स्पीड क्रॉस कर ली तो उसको सुपर साइक्लोन।
हम्म।
जैसे अब सुपर साइक्लोन जो टर्म है वो बहुत सुनने में आ रहा है।
Super cyclone.
तो ये बेसिकली ये कुछ नहीं है, अलग अलग चीजें नहीं है, बस वो स्पीड पे डिपेंड कर रही है, स्पीड के अ, उसमें जो इसको डिफाइन किया गया कि एक पर्टिकुलर स्पीड पे वेव बोल देगा, एक पर्टिकुलर स्पीड के बाद क्रॉस करने के बाद डिप्रेशन हो गया, फिर एक के बाद स्टॉर्म, फिर साइक्लोन, फिर सुपर साइक्लोन, ठीक है।
हम्म। ओके। हम्म, स्टॉर्म, साइक्लोन। बिल्कुल।
और there must be divergence of air in upper troposphere. फिर डाइवर्जेंस होता है ना, जैसे हमने देखा था हवाएं उठ रही हैं तो ऊपर जाके दो हिस्सों में टूट गई ना, डाइवर्ज होगी, ठीक है, तभी जो है वो नीचे जाके करेगा, फिर वो फिर एक सर्कल बन जाएगा, सर्कल टाइप का, ठीक।
हम्म। बिल्कुल। बेसिकली जो हम सेल की बात कर रहे थे स्टार्टिंग वाले लेक्चर्स में, जो सेल बन रहे थे।
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो अब देखते हैं जरा स्ट्रक्चर क्या होता है और इसका वेदर कंडीशन क्या होता है। जैसे ये जो आ, बनेगा, आ, ये बनेगा आई, ये आई, और ये इसके किनारे किनारे आई वॉल, ठीक है।
हम्म।
और आ, ये जो होगा ये कुछ ऐसा स्पाइरल बनते हैं चारों तरफ से, ठीक है।
हम्म, चारों तरफ से एयर रोटेट करती हुई होती है।
हाँ बिल्कुल, चारों तरफ से एयर रोटेट करते हैं।
इसके सेंटर में लो प्रेशर रहेगा ना?
हाँ सेंटर में जो है लो प्रेशर रहेगा, और ये जो है ना ये आई जो है,
बिल्कुल। एक क्वेश्चन था यूपीएससी का, पवन, शायद याद हो आपको।
हाँ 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 हाँ
आ, जो सेंटर में हमें ये तो पता है कि प्रेशर जीरो होगा और या लो प्रेशर होगा, जीरो नहीं कह सकते।
हम्म हम्म।
और इसका टेम्परेचर क्या रहता है?
और टेम्परेचर जो है लो प्रेशर है तो टेम्परेचर लो होगा, जाहिर सी बात है, हाई होगा सॉरी,
हम्म।
ठीक है। अच्छा एक, हाँ एक चीज और इम्पोर्टेंट है, जो आई बन रहा है ना, ये आई, ये आई जो होगा ना वो जोन ऑफ काम होगा, ठीक है।
एक बार थोड़ा सा डाटा देखना।
जैसे ये वाला डायग्राम है ऊपर वाला, ये तो जो है अ, एक सामने से देखा, सामने से बन व्यू है, और ये टॉप व्यू व्यू है।
हम्म।
इसमें हम आई देख सकते हैं, आई वॉल देख सकते हैं, स्पाइरल देख सकते हैं।
तो जो स्पाइरल रेन बैंड होते हैं ना, they are created outside the eye wall and they are created as clouds spiral inward under influence of wind.
बिल्कुल।
ये इन्फ्लुएंस, ठीक है, जब हवाएं जो है बहुत तेजी से घूमने शुरू करते हैं इसके चारों तरफ वो है।
Under influence of
एक होता है आई वॉल, ये होता है डिस्ट्रक्शन, ये सबसे खतरनाक जोन होता है, ठीक है। यहाँ पे जो आई वॉल है ना, इसमें जो है हवाएं इतनी तेज चलती हैं 200 किलोमीटर तक की रफ्तार क्रॉस कर जाती हैं। अच्छा, जब हम ये बात करें 200 किलोमीटर रफ्तार, तो ये आई वॉल की बात कर रहे हैं।
ओ।
और जो पूरा सिस्टम बना ना ये वाला, ये, ये पूरा सिस्टम अपने आप में तेजी से मूव करता है, ठीक है।
हम्म।
तो वो होती है साइक्लोन की स्पीड, ठीक है, वो होती है साइक्लोन की स्पीड जो पूरा सिस्टम तेजी से मूव कर रहा है।
ओके। ठीक है ठीक है।
विद इन सिस्टम जो आई वॉल है उसमें जो हवाएं चलती हैं वो 200 किलोमीटर की, हाँ वो 200 किलोमीटर है।
उसका टू हंड्रेड है। हम्म हम्म।
तो इन दिस जोन जो वार्म और मॉइस्ट एयर है वो spiral upward leading to the development of thunderstorm, जाहिर सी बात है जो देखा हमने, under which high velocity winds, high amplitude waves develop over sea surface and these waves strike the coastal areas causing flooding of low lying area and they are known as storm surges. इसी को स्टॉर्म सर्ज बोलते हैं। स्टॉर्म सर्ज एक टर्म आता है ना इंपॉर्टेंट, इसी को जो है स्टॉर्म सर्ज बोला जाता है जब आई वॉल टकराता है कोस्टल एरिया से, ठीक है, जहाँ पे बारिश, जैसे मतलब लो लाइंग एरिया है तो वहाँ पे बाढ़ आ जाएगी, पानी जमा हो जाएगा।
हम्म, बिल्कुल।
फिर होता है एक आई, आई जो होता है वो सेंट्रल मोस्ट पार्ट है Tropical साइक्लोन का, और ये जो है लो, बहुत लो प्रेशर होता है, वेरी हाई टेम्परेचर, और यहाँ पे जो है हाई प्रेशर एयर का सब्सिडेंस भी हो रहा होता है, ठीक है, साथ में क्लाउडलेस स्काई होता है, ठीक।
हम्म
और आई का जो है बेसिकली जो डायमीटर देखें तो 40 से 50 किलोमीटर होता है आई का, मतलब ये वो है जोन ऑफ काम है, और ये पूरा सिस्टम की बात कर रहे हैं हम, ये पूरे एंटायर सिस्टम की।
हम्म हम्म, हम्म,
तो आई का जो है वो हाँ वहां पे जो है सन क्लियरली विजिबल होता है, विंड जो है वीक और काम होती है, तो जाहिर सी बात है आप सोचो जो है ये पूरा सिस्टम कहीं मूव कर रहा है तो किसी एरिया के पीछे आई पड़ गया, मतलब वहां पे काम का जोन आ गया, मतलब एकदम हवाएं शांत हैं और निकला हुआ है, लेकिन जो वो सोच रहा है कि हवाएं शांत हैं उन्हें ये नहीं पता कि आई वॉल भी आ रहा है अभी, जब ये, ये पूरा मूव करते हुए आएगा तो आई वॉल आएगा, आई वॉल में हाँ, तो वो कहते हैं ना तूफान से पहले की शांति, तो कुछ इसी के लिए वो वर्ड यूज किया जाता है,
बिल्कुल। एकदम शांत सब कुछ। बिल्कुल। टू हंड्रेड किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। शांति। <laughs>
ठीक है। तो ये है बेसिक, बेसिक मैकेनिज्म जो है Tropical उसका। अब इसका मूवमेंट कैसे होता है ये देखते हैं जरा। Tropical साइक्लोन जो है वो जनरली वेस्ट मूव करते हैं ट्रेड विंड के उसमें, ठीक है, ईस्ट, ईस्ट से वेस्ट मूव करते हैं जनरली, ये जनरली है, अच्छा ये वो नहीं है जैसे टेम्परेट साइक्लोन में क्या था, वो वो कंपल्सरली जो है वेस्ट से ईस्ट मूव करती हैं, ये जनरली है, हाँ जनरल ट्रेंड है, बट हाँ
हम्म। कंपल्शन नहीं है कोई। हम्म। और इनका जनरल कंडीशन है कि ये आएगा। हाँ।
आ, हाँ they are deflected toward right in northern hemisphere, वो हमने देखा था राइट में मुड़ने का वो क्या होता है, मैकेनिज्म क्या होता है प्रीवियस लेक्चर में, मोमेंटम कंजर्व करने के लिए मास इनटू वेलोसिटी, और नदर्न हेमिस्फीयर में अपने मोशन के राइट में मुड़ती हैं और सदर्न हेमिस्फीयर में अपने मोशन के लेफ्ट में मुड़ती हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है।
हम्म। लेफ्ट। हम्म।
और इसका पाथ ट्रैक करना वो थोड़ा मेजर चैलेंज होता है क्योंकि कर्वी पाथ है ना ये, थोड़ा कोई भरोसा नहीं ना कब कहाँ से चला जाए कैसे चला जाए, ठीक है, हाँ।
हम्म। कब कहाँ से कैसे मूव करेगा कुछ पता नहीं है।
जैसे अगर हम ये देखें, ये जो है इंडिया का मैप है अगर, ठीक है, और ये श्रीलंका यहाँ बना दो, तो ये आ, कहीं से कहीं मूव कर जाता है, मतलब यहाँ जनरेट हुआ और यहाँ यहाँ चला गया, कभी कभी ऐसे चला जाता है, कभी कभी यहाँ जनरेट होगा तो यहाँ चला गया, ठीक है, ऐसे करके मतलब किसी भी डायरेक्शन में मूव कर जाता है।
हम्म।
तो ये थोड़ा सा ये बहुत एक मतलब चैलेंज है इसको ट्रैक कर पाना, ठीक है।
ट्रैक करना।
जो टेम्परेट साइक्लोन है या एक्स्ट्रा साइक्लोन है वो तो फिर भी कंपेरेटिवली इजी होता है ट्रैक करना, बट ये बहुत डिफिकल्ट होता है। जैसे एक साइक्लोन तितली आया था ना अभी कुछ साल पहले, दो हज़ार अठारह के आसपास में देखें ना, साइक्लोन तितली आया था।
हम्म। एटीन एटीन।
<clears throat> ये अभी तक का उस जमाने में ओनली साइक्लोन था हिस्ट्री में जिसने जो है अपना पाथ चेंज किया लैंडफॉल होने के बाद, मतलब लैंड से टकराने के बाद अपना पाथ चेंज कर लिया और दोबारा से ओशन की तरफ मुड़ा और फिर जो है वो मोमेंटम गेन करके फिर जो है डिस्ट्रक्टिव बन गई।
फिर वापस डिस्ट्रक्टिव बन गया था।
अदरवाइज जनरली ये होता है कि लैंड से टकराने के बाद जो है वो अपना मोमेंटम लूज कर देती हैं, ठीक है, अपना एनर्जी लूज है, डाई डाई आउट हो जाती है, बिल्कुल, ठीक है।
हम्म दे डाई आउट। हम्म।
ये है, उसके लिए बेटर टेक्नोलॉजी चाहिए, जाहिर सी बात है बेटर टेक्नोलॉजी उस पर रिसर्च चली रही है, ठीक है। और एंटायर सिस्टम जो है वो खुद तीस से डेढ़ सौ किलोमीटर की स्पीड से मूव करता है। सिस्टम की विंड की बात नहीं कर रहे हैं, जैसे हमने देखा ना जो सिस्टम में जो अंदर विंड है आई वॉल में, वो तो जो मूव कर रहा कर ही रहा है, एंटायर सिस्टम खुद ये तीस से डेढ़ सौ किलोमीटर रफ्तार से मूव करता है, तो ये ये और खतरनाक हो जाता है ना, डबल डबल हो जाता है।
हम्म। बिल्कुल।
<coughs> और जो एवरेज साइज होगा ना वो पूरे साइक्लोन का वो करीब होगा तीन सौ से पाँच सौ किलोमीटर, जो Tropical साइक्लोन के टेम्परेट साइक्लोन के मुकाबले में काफी छोटा है,
काफी छोटा है।
बिल्कुल। फिर आता है आई, आई का जोन, वो उसका पचास पंद्रह से पचास किलोमीटर के इर्द गिर्द होता है, ठीक है। अच्छा, कुछ अलग अलग एरिया में इसको अलग अलग नाम दिए गए हैं, जैसे इस अगर हम इस मैप को देखें, ठीक है, तो आ, इंडिया के आसपास का जो रीजन है ना ये, वहां पे इसको साइक्लोन बोलते हैं।
हम्म।
ये ऑस्ट्रेलिया के आसपास का जो रीजन है, जो थर्ड पॉइंट है, आ, उसको वहां बोलते हैं विली विली। अच्छा, आगे आगे दिया हुआ जैसे गल्फ ऑफ मैक्सिको है, ये अमेरिका के आसपास में, वहाँ हरिकेन बोल दिया जाता है, ठीक है।
बिली बिलीज। वहाँ पे हरिकेन।
ईस्ट चाइना सी वगैरह में इसको ताइफून बोलते हैं, जापान में इसको ताइफू, हाँ T A I F U typhoon.
हम्म। टाइफून। टाइफू।
फिर आ, जो नॉर्थ वेस्ट ऑस्ट्रेलिया वाला पार्ट है वहाँ पे willy willy. Bay of Bengal Arabian Sea में जो इसको चक्रवात या साइक्लोन नॉर्मली, ठीक है।
hmm.
अच्छा, मोस्टली जो है ये बे ऑफ बंगाल में डेवलप होती हैं, ठीक है। मतलब अगर इंडियन ओशन में आ, <clears throat> जितनी साइक्लोन डेवलप होते हैं उसमें से 80 percent around Bay of Bengal में होती हैं और 20 परसेंट अराउंड अरेबियन सी में। जनरल ट्रेंड है, बट हमने ये नोटिस किया है पिछले दो से तीन सालों में due to climate change of course कि अरेबियन सी में जो है ज्यादा साइक्लोन डेवलप हो रहे हैं as compare to Bay of Bengal. तो ये भी एक कंसर्न है, हाँ ये भी कंसर्न है, इस पर एक मेंस का क्वेश्चन जरूर बन सकता है, तो इसको प्रिपेयर करना ये भी इंपॉर्टेंट है कि why the trend of tropical cyclone is shifting from Bay of Bengal to Arabian Sea, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा।
अरेबियन सी वार्म हो रही है ना। हम्म।
और फिर साउथ वेस्ट ओशन में जो है <coughs> इसको वहां भी साइक्लोन ही बोलते हैं, ठीक है, तो ये कुछ नाम हैं और इसी साइक्लोन के अलग अलग एरिया में अलग अलग नाम है, तो इसी के साथ जो है अच्छा थंडरस्टॉर्म, थंडरस्टॉर्म ये भी एक लोकल स्टॉर्म होता है जो कि स्विफ्ट धीरे धीरे एसेंट होता है और स्विफ्ट मतलब बहुत तेजी से जो राइज होता है हवा का, हाई इंटेंसिटी रेनफॉल होता है यहाँ भी।
एसिड धीरे धीरे नहीं स्विफ्ट। हम्म।
और the weather condition created by thunderstorm are high intensity rainfall, thunder, lightning, squall, वही सब चीजें जो हाई, बिल्कुल बिल्कुल।
लाइटनिंग स्क्वाल हेलस्टॉर्म सब मिलेगा।
और ये डेवलप कैसे होता है? Due to rapid
वही इंटेंसिव हीटिंग ऑफ ग्राउंड हो जाएगा, कोल्ड फ्रंट रहेगा, orographic zone.
intensity ground along cold front, <coughs> बिल्कुल ये सब चीजें होती हैं, ये थंडरस्टॉर्म डेवलप करती हैं। फिर होता है एक टोर्नेडो। टोर्नेडो क्या होता है? टोर्नेडो जो है बेसिकली जो Tropical साइक्लोन है उसी का एक छोटा पार्ट अगर बोलते हैं ना, वो होता है।
हम्म।
बट इसका खासियत ये होती है कि ये कुछ ही एक आध एक किलोमीटर का साइज होता है। Tropical साइक्लोन का तो 400-500 किलोमीटर है, इसका एक किलोमीटर के आसपास। लेकिन जो इसकी स्पीड होती है ना घूमने की, वो बहुत खतरनाक होती है, 400 kilometre per hour.
वो काफी तेज होती है। Hmm.
Violently rotating column of air with extremely low pressure at the centre, उसको बोलते हैं टोर्नेडो। और इसी में क्या होता है, जो कॉन्टिनेंटल पोलर जो एयर मास है वो कन्वर्ज होता है मैरीटाइम एयर मास से, मैरीटाइम Tropical एयर मास से। मतलब समझ रहे, कॉन्टिनेंटल पोलर जो cold and dry, maritime tropical warm and moist, ठीक है, ये मिलते हैं तब जो है ये डेवलप होते हैं।
जो वार्म एंड मॉइस्ट।
कहाँ पे? ये गल्फ कोस्ट में डेवलप होते हैं, बांग्लादेश के अराउंड, ईस्ट चाइना में, इन वाले एरिया में।
गल्फ, बांग्लादेश, ईस्ट चाइना।
और वेदर कंडीशन कैसे बनते हैं? थंडरस्टॉर्म होता है, डिस्ट्रक्टिव विंड, 400 किलोमीटर तक की रफ्तार से हवाएँ चलने लगती हैं।
अच्छा, ये भी कॉन्टिनेंट और ओशन दोनों पे डेवलप होते हैं।
हाँ बिल्कुल, ये तो कहीं भी डेवलप हो जाती है, तो खतरनाक है एकदम।
हम्म।
Continent as well as ocean कहीं डेवलप हो जाएगा।
The only thing they lead to death and destruction.
और बहुत ज्यादा, <laughs> बहुत ज्यादा 400 किलोमीटर का समझ लो कि you can not withstand wind of 60 kilometre per hour, human can not withstand.
हम्म।
तो 400 किलोमीटर सोच लो कितना होगा, ठीक है।
Exactly.
मतलब हंड्रेड किलोमीटर तक जाते जाते जो है वो पेड़ पेड़ में टूटने लगते हैं, घर उखड़ने लगेंगे। तो 400 किलोमीटर मतलब nothing will left in with 400 kilometre. मतलब जहाँ से गुजरेगा वहां पे पता नहीं चलेगा कि in some point of time human civilization was there,
Exactly. Exactly.
ठीक है। तो ये क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बनता है वॉलेंटरी रोटेटिंग। फिर आता है एक एंटी साइक्लोन, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, एक लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का कि साइक्लोन क्या होता है? राइज इन एयर होता है साइक्लोन में। एंटी साइक्लोन में क्या है? डिसेंडिंग ऑफ एयर, मतलब हाई प्रेशर जोन बनेगा वहां पे, ठीक है। जस्ट अपोजिट साइक्लोन का, जस्ट साइक्लोन का just opposite.
सेंटर में हाई प्रेशर जोन होगा। हम्म।
High pressure atmospheric system with high pressure at the center from where air diverges in clockwise manner. Uh, anti uh, cyclone जो था वो नदर्न में एंटी क्लॉकवाइज, सदर्न में clockwise, anti clockwise anti cyclone क्या है वो उल्टा।
नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज, सदर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज। और they develop due to subsidence of air along western margin of continent at around fifty to fifteen to thirty degree latitude, जो हॉर्स लैटिट्यूड बोला था ना हमने, वो उसके अराउंड।
हम्म।
और these margin of continent are characterized by presence of cold oceanic current. अच्छा, कोल्ड ओशनिक करंट का भी इसमें रोल होता है कि जहाँ कोल्ड ओशन करंट घूम रहे हैं, जा रहे हैं, वहां पे क्या है, हाई, हाई प्रेशर का जोन बनेगा, तो वहां पे एयर सबसाइड करेगा, ठीक है।
हम्म। हाई प्रेशर जोन बनेगा।
अब ओशन करंट क्या होते हैं, ओशनोग्राफिकल चैप्टर में इसको अलग से देखा जाएगा अगर मौका मिलता है तो, ठीक है।
हम्म।
ये है इंपॉर्टेंट।
बिल्कुल बिल्कुल, वहाँ पे कवर किया जाएगा और टॉपिक्स जो है।
वीक वेरिएबल विंड होती हैं, dry weather condition, high diurnal range of temperature होगा। जाहिर सी बात है जहाँ पे आ, आपका डेजर्ट बनेगा वहाँ जो डायर्नल रेंज ऑफ टेम्परेचर होगा वो बहुत ज्यादा होगा, दिन में बहुत गर्मी, रात के बहुत बड़ी सर्दी, ठीक है।
हम्म।
तो ये कुछ कैरेक्टर होते हैं इसके। और तो इसी के साथ जो है ये साइक्लोन वाला चैप्टर भी खत्म होता है। अब एक चैप्टर और रह गया है इस Climatology सेक्शन में, जिसमें हमको कवर करना है climatic regions of the world. इसको जो है हम अगर नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये तो, तो इसको जो है नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे।
हम्म बिल्कुल।
तब तक जो है बाकी लेक्चर्स देखिए तब तक, and we will meet again.
make sure आप आप, आप revise कर रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं, वो बहुत जरूरी है।
बिल्कुल बिल्कुल, नोट्स बनाने हैं तो नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, और ये नोट जो है वो एनसीईआरटी से बने हुए बेसिकली नोट्स हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो और,
फॉर एनी रिक्वायरमेंट आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें।
बिल्कुल बिल्कुल, किसी भी रिक्वायरमेंट के लिए ये नोट्स चाहिए या कुछ भी चाहिए तो कमेंट सेक्शन डालें, और, और डिस्क्रिप्शन में लिंक है telegram channel का, वहां से सब कुछ मिल जाएगा। Till then will meet again, thank you.
Thank you.